हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter thirteen के दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चनों को हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो आइए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और देखिए, यदि यहाँ से आप जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, आप यदि इन क्वेश्चनों को अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो डेफिनेट रूप से आपकी चैप्टर थर्टीन की तैयारी जो है अच्छे ढंग से हो सकती है इन क्वेश्चनों के माध्यम से। चलिए तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है समष्टि व समुदाय के मध्य अंतर। देखिए कम्युनिटी व पॉपुलेशन के मध्य क्या बताना है आपको, अंतर बताना है। तो समष्टि व समुदाय के मध्य अंतर बताना है। क्योंकि इसमें से पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसलिए आपको क्वेश्चन भी थोड़ा लॉन्ग बेस में तैयार करना है, क्योंकि यूनिट फाइव जो है आपकी चैप्टर ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन, सॉरी चैप्टर थर्टीन दोस्तों, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, ये तीनों चैप्टर मिला करके आपका यूनिट फाइव बना है। स्पेशली यदि हम बात करें एमपी बोर्ड की, तो देखिए इनमें मुख्य रूप से पहला क्वेश्चन है समष्टि व समुदाय में अंतर, इसको आप तैयार कर लेंगे। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है जलोदभिदी पौधे क्या होते हैं, यानी हाइड्रोफाइट्स प्लांट क्या होते हैं। तो हाइड्रो हाइड्रोफाइटिक प्लांट को बताना है, यानी जलोदभिदी पौधे क्या होते हैं या जलीय पौधे क्या होते हैं, तथा इनमें पाए जाने वाले अनुकूलन को भी समझाना है। देखिए जलोदभिदी पौधों का वर्गीकरण भी आपको अच्छे से तैयार करना है, क्योंकि इसका क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण भी कई सारे पार्टों में डिवाइड है। तो जलोदभिदी पौधे क्या होते हैं, इनमें पाए जाने वाले जो भी अनुकूलन पाए जाते हैं, चाहे वो शारीरिक अनुकूलन हो, चाहे वो प्रकार प्रकार्यात्मक अनुकूलन हो, चाहे वो आकार की अनुकूलन हो, आपको अच्छे से तैयार करना है, क्योंकि लॉन्ग बेस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, तो अच्छे से बनना चाहिए। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है अनुहरण व छद्मावरण में अंतर बताना है आपको। किसमें किसमें, अनुहरण व छद्मावरण के मध्य आपको अंतर बताना है। अगला क्वेश्चन है मरुद्भिदी पौधे क्या होते हैं तथा इनमें अनुकूलन को समझाइए। तो देखिए जीरोफाइटिक प्लांट क्या होते हैं, आपको जीरोफाइटिक प्लांट के बारे में समझाना है और साथ ही साथ उनमें जो भी अनुकूलन पाए जाते हैं उसको भी आपको समझाना है। और बेसिकली जो मरुद्भिदी पौधे होते हैं वो मुख्य रूप से जो तीन प्रकार के होते हैं, आपको इनके प्रकारों को भी याद करके चलना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दलदली या मैंग्रोव पौधे किसे कहते हैं, या इसको हम लवणीय पौधे भी कहते हैं। तो दलदली या मैंग्रोव पौधे क्या होते हैं तथा इनमें पाए जाने वाले अनुकूलन यानी एडाप्टेशन को समझाइए। तो इस प्रकार से दलदली पौधे या मैंग्रोव पौधे या लवणीय पौधे जो है ये भी पेपर में पूछा जा सकता है, तो ये क्वेश्चन भी पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप निम्न पर टिप्पणी लिखिए, लिखनी है। देखिए कुछ यहाँ पे छोटे छोटे साठ टिप्पणी लिखने के लिए आपसे पूछा सकता है। पहला इसमें सहजीविता, सहजीविता या सहजीवी जो होते हैं, तो सहजीविता है पहला, दूसरा है सहभोजिता, इसके अलावा तीसरा है एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोसिस, चौथा है दोस्तों परभक्षिता क्या होती है या पैरासिटिज्म क्या होती है, वह परजीविता क्या होती है। तो इस प्रकार से दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर 12 के, आपको इन क्वेश्चनों को तैयार करना है और साथ ही साथ इसके अलावा आपको बाकी क्वेश्चन को भी लेके चलना है, क्योंकि चैप्टर 13 पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।